Hello Friends, I am Dr. Mohinder Kumar आपका आपकी YouTube Channel Competitive Tutorials by Mohinder Sir में मैं आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ English का एक बहुत important topic 3 conditional sentences discuss करने वाला हूँ ये एक ऐसा topic है जो each and every competitive exam में set किया जाता है so, चलते हैं हम इस topic की तरफ 3 conditional sentences so, in English there are 3 conditions they are called open condition imaginary condition and rejected condition so, सबसे पहले हम चलते हैं पहली condition की तरफ पहली condition को हम कहते हैं open condition इससे हम एक और नाम से भी बुलाते हैं इसे हम double future भी कहते हैं open condition first of all आपको पता होना चाहिए open condition what's the meaning of open condition open condition means means की काम हो भी सकता है और नहीं भी इसलिए हम इसे open condition कहते हैं इसे हम double future इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें जितने भी दो closes होते हैं वो दोनों future को indicate करते हैं example share करना चाहूंगा जैसे हम कहते हैं कि अगर मैं बजार में जाऊंगा तो मैं ये चीज खरीदूंगा now this is an open condition ये दोनों closes future में है open इसलिए है क्योंकि इसमें काम हो भी सकता और नहीं भी मैं चीज कब खरीदूंगा जब मैं बजार जाऊंगा और अगर मैं बजार नहीं गया तो चीज नहीं खरीद पाऊंगा इसलिए इसे open condition कहते हैं ये बहुत important condition है it's a very important topic in English अब इसमें लगाते हैं क्या है बहुत simple है sentence क्योंकि condition है तो sentence हमारा if से शुरू होगा if के बाद हम क्या लगाते हैं हमेशा present indefinite tense लगाते हैं अब present indefinite tense को याद करना बहुत easy है present indefinite tense में क्या लगता है verb की first form verb की first form के साथ क्या लगता है एस और एस लगता है first form किसके साथ लगती है आये प्लूरल के साथ plural का मतलग का बहुचन बहुचन मेंस more than one एक से ज़्यादा and first form of verb plus S और एस लगती है with singular के साथ यह pattern हम यूज करने assertive sentences में यह simple sentences अगर हम बात करें present indefinite में negative sentence की तो negative sentence में हम क्या यूज करते है don't doesn't plus even don't हम किसके साथ लगाएंगे I and plural के साथ लगाएंगे doesn't हम लगाएंगे singular के साथ यह तो हमारा pattern है present indefinite में यह लगाती है तो एक close में तो हम present definite tense लगाएंगे और दूसरे में हम क्या लगाते है future indefinite tense और future indefinite tense में हम क्या लगाते है will shall plus even तो अब आपको क्या धिहां रखना है बिल्कुल सिंपल सी बात धिहां रखनी है अगर कोई sentence if से start होगा अगर आपको उसमें present definite tense दिया हुआ है तो दूसरी तरफ क्या आएगा आपका will shall plus में वरब की first form हैगी अगर इफ वाले sentence में दूसरी तरफ आपको will shall plus में वरब की first form दी हुई है तो आप इस blank में first close में क्या लगाओगे present indefinite tense जस्ट हम एक example के through इस concept को clear करते हैं for example for example if he dash hard he will pass for example यह हमारे का sentence है हमें sentence में हमें sentence के से शुरू हो रहा है if के साथ इधर हमें क्या दे रखा है will plus में वरब की first form दे रखिए इसका मतला अब यहाँ पर एक ही tense हा सकता है और वो tense कौन सा है present indefinite tense मालो exam में आपको 4 option दिये हूँ एक आपको option दिया हुआ है work दूसरा option आपको दिया हुआ है works तीसरा option दिया हुआ है worked और चोथा option दिया हुआ है has worked तो अब इन चार option में से बहुत easy है guess करना कौन सा option लगेगा बी option लगेगा क्यूं? present indefinite tense लगेगा और ही हमारा क्या है singular है तो singular है तो singular के साथ क्या लगेगी verb की first form के साथ yes work हमारी first form है पीछे ऐसा लग रहा है तो इसलिए इसमें क्या लगेगा? works लगेगा तो कई बार दो exam में इस तरिके से दिया होता है और कई बार हमें क्या दिया होता है common errors का topic आता है हमारे तो common errors में क्या होता है? sentence को part में divide किया होता है और किसी पार्ट में हमने मिस्टेक्स बताने होती है, एक वो भी ग्जाम्पल करती है, for example, if he read a novel, he will learn a lot of new things. मालो पेपर में ये आपको कोमनेरर का टोपिक आगया. अब हम अगर इसको पार्ट में डिवाइड करते हैं, A पार्ट, a novel B पार्ट, he will learn C पार्ट, a lot of new things, D पार्ट, ये हमारे कॉमन एर्ज, each and every exam में सेट किया जाती है, तो इसमें से हमने उस पार्ट को बता रहा है जहां मिस्टेक है, तो बहुत असानी से आप मेरे खल में पहचान पाओगे, संटेंस किससे शुरू हो रहा है, एफ के साथ, और हमें दूसरे क्लोज में क्या दिया हुआ है, विल प्लस में वर्ब की फिर्स्ट फॉर्म, लर्न वर्ब की फिर्स्ट फॉर्म है, इसली इसका मतल यहां कौन से टेंस अना चाहिए था, प्रजेंटी इड़ेफिनेटेंस, और प्रजेंटी इड़ेफिनेट में ही हमारा सिंगुलर है, तो वर्ब की पहली फॉर्म के साथ, एस और एस लगना चाहिए था, जो यहां पर नहीं है, तो इसका मतल हमारी mistake कौन से पार्ट में है? aiming So this is the second way in which the question on open condition is raised in competitive exams अम दूसरी condition की तरफ चलते हैं दूसरी condition का नाम है imaginary condition Second condition is called imaginary condition imaginary means kalpnik जो possible नहीं है नहीं हो सकता हमारी सबकी बहुत habit होती है हम kalpna में बहुत सारे रहती है कई बार हम क्या कहते हैं? और अगर मैं परदान मंतरी होता ना देश में ये ये कर देता कई बार हम स्कूल में बढ़ते हैं अगर मैं प्रिंसिपल होता है ना इस स्कूल का तो मैं ये कर देता ये कौन से संटेंस हैं? इमेजनरी संटेंस हैं, इमेजनरी कंडीशन हैं अब इमेजनरी कंडीशन को करते कैसे हैं बहुत एज़ी है अगें आपका संटेंस इप से शुरू होगा अब इप के बाद आपको कौन से टेंस लगाना होता है? Past indefinite tense लगाना होता है अब past indefinite में हम क्या लगाते हैं verb की second form लगाते है लेकिन अगर आप कल्पना कर रहे हूं as in noun noun I think आपको हम सब को पता है noun क्या होता है किसी विक्ती वस्तूस्थान का नाम होता है अगर हम कल्पना करते हैं noun के रूप में, संग्या के रूप में जैसे अभी मैंने कुछ example दिया दे कि अगर मैं परधान मंतरी होता तो परधान मंतरी noun है क्योंकि एक परसन का नाम है अगर हम कल्पना करते हैं एक noun के रूप में तो हम हमेशा क्या लगाएंगे वर लगाएंगे अगर हम as a noun imagine करते हैं कल्पना करते है तो simple structure है sentence इप से शुरू होगा अगर as a noun हम imagination करते हैं वर लगाएंगे otherwise अगर verb दियो हुई है तो verb की second form लगाएंगे और इधर हम क्या लगाते हैं would plus में verb की first form इससे याद रखना बहुत easy है ओपन करडिशन में हमने क्या यूज गया था present indefinite tense उधर क्या यूज गया था will plus में first form तो imaginary condition में क्या होगा वहाँ पर हमने present indefinite tense यूज क्या था यहां हमने कौन सा tense यूज कर लिया past indefinite tense वहाँ will plus first form थी तो will का हमने past बना गया would plus में first form तो बहुत easy से sentence है जस्ट मैं आपको example देता हूँ if I dash the principle comma I would I would do a lot for the school अब इस sentence को अगर हम ध्यान से देखते हैं sentence किस से शुरू हो रहा है if से यहां में क्या दिया होगा है would would plus में verb की first form तो इसका मतलब हमारे पास दो option हैगे जात इसमें word लगेगा जा हमारी क्या लगेगी verb की second form लेकिन यहां किस रूम में imagine कर रहे हैं as a noun principle as a noun लिक्ती का नाम है तो मैंने आपसे अभी शेयर किया था कि जब हम imagine करते हैं as a noun तो हम क्या लगाते हैं word लगाते हैं तो यहां हम क्या लगाएंगे word if I were the principle I would do a lot for the school अगर हम इसका example लेते हैं verb की second form का तो जराब एक उसका example लेते हैं कहां लगते हैंगे for example now another example if he dash wings comma he would fly in the sky अब हम चार ओप्शन ले लेते हैं इसमें पहला ओप्शन आगया हमारे पास hatch दूसरा ओप्शन आगया have थर्ड ओप्शन आगया हमारे पास had चोथा ओप्शन हमारे पास आगया will have अब हम यहां पर क्या लगाएंगे वर्ब की second form अब यहां पर वर्ब की second form कौन सी है had had किसकी second form है have की have मेने होना होता है have, had, had तो यहां हम क्या लगाएंगे वर्ब की second form had लगाएंगे तो इस वेरी इजी अपने घ्या ध्यान अखना है अगर sentence इस से शुरू होता है अगर हमें good plus में first form दिया हुआ है second close में close वरे topic को हम बाद में discuss करेंगे तो हम यहां पर क्या लगाएंगे हमारे पास two options रहेंगे जा तो हम वर लगाएंगे यहां second form लगाएंगे वर हम तब लगाएंगे जब हम imagine करेंगे as in noun के रूप में जैसे हमने principal imagine किया था और जब वर्ग दियोगी तो second form लगे है this is your second condition that is imaginary condition अब हम चाज़ते हैं तीसरी condition की तरफ जो सबसे important है और maximally most of the cases in most of the exam this condition is set and this is called rejected condition we are going to discuss the third condition and third condition is called rejected condition rejected condition इसे अम एक और नाम से भी जानते है rejected condition को और condition of regret regret का मतला हो था अफसूस पहले हम रिजेक्टेड इसे रिजेक्टेड कंडिशन क्यों कहते हैं रिजेक्टेड कंडिशन इसलिए कहते हैं कि वो काम possible था लेकिन हमने उसको रिजेक्ट कर दिया और condition of regret क्यों कहते हैं क्योंकि अफसूस करते हैं वो काम जब नहीं करते हैं और हमारी जिंदगे में बहुत सारे अफसूस होते हैं हम प्राइ सोचते रहते हैं कि अगर मैं वो कर लेता ना तो ये हो जाता है अगर अगर थोड़ इस काम पोसिबल था हम सिलेक्शन करवा सकते थे अगर हम थोड़ा सोर पढ़ते लेकिन हमने रिजेक्ट कर दिया रिग्रेट इसलिए करते हैं अब अफसूस हो रहा है क्योंकि हम नहीं पड़े तो हमारे इच्छे मात नहीं आए तो इसमें बड़ा सिंपल सा पैटर्न है अब इसको भी क्या ध्यान रखना है संटेंस हमारा इप से शुरू होगा और इप के बाद हम लगाते हैं पास्ट तो आपको धेंगा है अगर कोई संटेंस इस से शुरू होता है तो यहां हमारा क्या लगेगा add plus में वरब की third form लगेगी this is the most important condition out of three conditional sentences first one important and this is the third one यह maximum set की जाती है यहीं से example set किया जाता है ज़र हम example की तरफ चलते हैं आपको clear करते हैं for example if I dash hard बड़ा simple से example लेंगा आपको सब्जाने के लिए I would have passed हमारे पास यह आगा हमारे पास चार ओप्शन आते हैं पहला ओप्शन आता है worked दूसरा ओप्शन आता है had worked तीसरा ओप्शन आता है हमारा work एंद चोथो ओप्शन आता है works तो बहुत एजी है पहचाना sentence किससे चुरू हो रहा है इसके साथ यहां में क्या दिया हुआ है would have plus में वरब की third form तो इसलिए हां पर हमें एक ही tense आएगा past perfect tense means had plus में वरब की third form लगेगी और had plus में वरब की third form हमारा कौन से option है second तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा और अगर आपको इस वीडियो को देखने के बाद कुछ भी positive लगता है लगता है कि हमने कुछ सीखा है तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ता कि time to time जो new video जो अब मैं ने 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 वीडियो में आपके 10 के सीरी जाने वाला हूं I will discuss each and every 10s in detail in one video I will discuss one 10s in detail and so if you find this video really interesting really beneficial so please share this video and subscribe my channel so that you may get such type of quantitative videos again and again and you may be manipulated thanks